नमस्कार। तो आज हम बतावल चाहतनी दहीबड़ा कैसे बनेला। सबसे पहले मसाला तैयार करम, जीरा, धनिया, लाल मिर्च भून के मिक्सी जार में पीस के मसाला तैयार। तो फिर एकरा बाद शाम के ही हम उड़द दाल का उड़द दाल फुला लेम। बढ़िया से जब फूल जाई तो ओकरा के बढ़िया से धो के फिर मिक्सी जार में डाल के हल्का पानी भी डालम। डाल के बढ़िया से पीसम और चेक करत रहम कि दरदरा पिसाइल बा कि ना। दरदरा पिसा जाई तो कोई बर्तन में निकालम। फिर एकरा बाद काला नमक के पानी डालम। दहीबड़ा के उड़द दाल में जो हम पिसनी है मिक्सी जार में, और फिर दही में भी काला नमक के पानी डालम स्वाद के अनुसार। आ ई जो उड़द दाल के जो पेस्ट बनावतनी दही बड़ा छाने खातिर ओकरा में हल्का काला नमक डालम और गोल मिर्च पाउडर भी डालम। डाल के खूब बढ़िया से फेंटम। फेंट के एगो कटोरी में पानी रखम और फेंट के देखम कि बढ़िया से तैरता कि ना पानी में। अगर तैरे लगी तो समझ जाइन जा कि दही बड़ा के घोल हमर बढ़िया से तैयार हो गइल बा। तो देखी जा कैसे तैरता, तो हमरा मालूम चल गइल बा कि दही बड़ा के घोल तैयार हो गइल बा बढ़िया से। अब दही के हम तैयार करतानी। दही में काला नमक तो डाल भी चुकल बानी स्वाद के अनुसार। फिर एकरा बाद ओकरा में मसाला जो बना के रेडी कैनी है भून के ओकरा डालम दू चम्मच। फिर सरसों तेल कलछुल में डाल के जीरा के छौंक लगाइम, काहे कि छौंक लगैला से दही बड़ा सोन्हा लगेला तो बहुत ही एकर बढ़िया स्वाद आवेला। जीरा के छौंक लगा के अब दही भी रेडी कर लेनी। तो दही रेडी हो जाई तकरा बाद हम गैस पर कढ़ाई रखम, सरसों तेल डालम। ऐसे भी सरसों तेल में ही दही बड़ा के तलल जाला। अगर सरसों तेल में तल के खाइम जा तो एकर स्वाद बहुत ही अच्छा लगेला और सेहत के लिए भी फायदा करेला सरसों तेल। तो देखिन जा कैसे हम दही बड़ा तलतनी। दही बड़ा के घुमा फिरा के गोल्डन कलर के जब हो जाई तो कोई बर्तन में ओकरा के हम निकालम। अब तो अकेले ही वीडियो बनावतनी, एक हाथ से वीडियो बनावतनी, एक हाथ से अपन तलाई करतनी। तो कोई बर्तन में देखी जा निकालतनी। निकाल के फिर कांटा वाला चम्मच से, जौना चम्मच से हमनी के मैगी चाउमीन खाई ना जा, वही चम्मच से ओकरा छेदा करतनी। छेद करके एकरा बाद हम दही में डालम। हम पानी में ना डाली ना, काहे कि पंछुछुर लागेला और डायरेक्ट दही में डाली ना ओकर स्वाद बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगेला। त रउरा सब एक बार जैसे हम बनावतनी वैसे बना के देखिन जा कैसन लागता, अच्छा लागता कि बेकार लागता। तो हम दूसरा बार ई तलाई करतनी। तो देखिन जा ऐसे ही करके हम पूरा जो दही बड़ा बा तल लेम। तल के भगोना में डाल देम, दही वाला भगोना में। देखी जा कैसे तल के ओकरा बाद हम कांटा वाला चम्मच से छेद करके सारा कांटा वाला चम्मच से इसलिए छेद करते हैं कि अंदर तक दही घुसी तो एकदम फूलल फूलल दही बड़ा में अंदर तक सारा पानी दही के खींच ली और एकदम गाढ़ा गाढ़ा दही ऊपर से हो जाई दही के ऊपर। एक और तरीका बतावती, दही बड़ा के तल के ऊपर से दही डाल के काला नमक डाल के मसाला डाल के और खाइन जा। हाथ से दबा लेम जा दही बड़ा के तल के, तब ऊपर से डालम जा काला नमक और मसाला और दही, ओकर टेस्ट अलग लागेला। आ फिर ई जो भगोना में बनैले बनी ओकर हम देखावतनी वीडियो। काला नमक और मसाला डाल के हमार जो भगोना में दही रहला ओकरा के देखावतनी। तो आप रउरा सबके अगर पसंद लागी तो like share कमेंट ज़रूर करम जा। So thank you.